नवरात्रि पर्व मनाने को लेकर उज्जैन जिला कलेक्टर ने गाइडलाइन जारी की है। वहीं गरबों पर प्रतिबंध रहेगा। पंडाल में पांच फीट की प्रतिमा की ही स्थापना की जा सकेगी। जिला कलेक्टर द्वारा नवरात्रि पर्व की गाइडलाइन जारी करने के बाद मूर्तिकारों में खुशी का माहौल है। उज्जैन के शांतिनगर क्षेत्र में बड़े पैमाने पर मूर्तियां बनाई जा रही है। जिला कलेक्टर द्वारा शुक्रवार को आदेश जारी करने के बाद मूर्तिकारों ने नवरात्रि पर्व को लेकर माता दुर्गा की प्रतिमाएं बनाना शुरू कर दी है। उज्जैन में करीब 200 ऐसे परिवार हैं जो विभिन्न धार्मिक पर्व पर मूर्ति निर्माण का कार्य करते हैं। बीते गणेशोत्सव पर्व पर प्रशासन द्वारा सार्वजनिक तौर पर गणेश प्रतिमाएं बैठाने पर प्रतिबंध लगाया था, जिसकी वजह से मूर्तिकारों को काफी नुकसान उठाना पड़ा।
हमारे यहाँ दो महीने पहले से ही मूर्तियाँ बनना चालू हो जाती है। छोटी बड़ी सभी साइज़ की मूर्तियाँ बनती है हमारे यहाँ पर। कल कल ही आदेश आए हैं छः फीट की प्रतिमा बिठाने का। छः फीट प्रतिमा बिठाने का, परंतु हमारे यहाँ पहले से ही बड़ी मूर्तियाँ बन चुकी थी। इस कारण से हमारा कुछ नुकसान भी हुआ है और गणेश जी में भी सरकार ने मूर्तियाँ बिठाने का आदेश नहीं दिया था, इसीलिए गणेश जी में भी हमारा बहुत नुकसान हुआ है। मूर्तियाँ हमारी सभी दूर जाती है, उज्जैन में भी सभी दूर जाती है, नागदा, देवास, इंदौर वगैरह।
कल से ऑर्डर आया है हमारे पास तो तीन फीट से छः फीट तक के ऑर्डर है। तीन फीट से छः फीट तक की मूर्ति हम बना रहे हैं, इससे बड़ी बना नहीं रहे। जैसे हम ग्यारह ग्यारह फीट तक की मूर्ति बनाते हैं, बाकी तो कोरोना के चक्कर में प्रशासन ने जो आदेश दिए वही उसी पर काम कर रहे हैं।
जिला कलेक्टर आशीष सिंह ने जो गाइडलाइन जारी की है उसमें नवरात्रि पर्व में 10 बाय 10 साइज के पंडाल बनाए जाएंगे। पंडालों में स्थापित की जाने वाली माता दुर्गा की प्रतिमा की ऊंचाई पाँच फीट होगी। पंडाल स्थापित करने से पहले अनुमति लेना अनिवार्य होगा। साथ ही गरबों पर पूरी तरह प्रतिबंध रहेगा। जिला कलेक्टर ने लोगों से अपील की है कि वह गाइडलाइन का पालन करें। बहरहाल अब देखना दिलचस्प होगा कि एक और जहां उज्जैन में कोरोना अपने पैर पसार रहा है, वहीं उज्जैन जिला कलेक्टर का ये आदेश जनता के लिए भारी ना पड़ जाए। Mradubhashi के लिए उज्जैन से अमृत बेंडवाल की रिपोर्ट।